आज का टॉपिक मैं डिस्कस करूंगा जिसे हम बोलते हैं गोंद कतीरा, यानी कि इसको कंट्री नेम जो है हमारे इंडिया में ट्रैगाकंथ बोला जाता है और ये कश्मीरी नेम जो है कतीर बोला जाता है इसको, और साइंटिफिक नेम जो इसका है कोकोलोस्पर्मम रिलीजियोसम बोला जाता है। आल्दो ये टॉपिक जो है हमारे न्यूट्रिशनिस्ट का है, यानी कि हमारी डाइटिशियंस का है, लेकिन हर जगह डाइटिशियंस या न्यूट्रिशनिस्ट अवेलेबल नहीं होते हैं, तो इसीलिए मैं फोकस कर रहा हूँ आपकी जानकारी के लिए कि ये गोंद कतीरा जो है कितनी इंपॉर्टेंस है, इसकी हेल्थ बेनिफिट्स क्या हैं। चूँकि ये निकाला जाता है, कुछ दरख्त होते हैं उनके तने से, वहाँ पे गोंद जैसी चीज़ सबस्टेंस निकलती है और इसको जमा किया जाता है और स्टोर किया जाता है। मार्केट में अवेलेबल है, आपको कहीं भी डिपार्टमेंटल स्टोर्स में ये अवेलेबल होगा और ख़ासकर ये क्रिस्टल फॉर्म्स में होता है, जैसे मैं आपको फोटो में दिखाऊंगा। इसका इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि अगर जब हम इसको गर्मियों में पिएंगे तो ये कूलेंट का काम करेगा, कूलेंट एजेंट काम करेगा, बॉडी में कूलनेस हो जाएगी। अगर सर्दियों में इसको यूज़ किया जाएगा, ल्यूक वार्म मिल्क में अगर लिया जाएगा तो बॉडी में एनर्जी या हीट पैदा होती है। सो ये दोनों सीजन में हम इसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक साइंटिफिक तरीके से अगर हम इस्तेमाल करेंगे। पहले मैं आपको गोंद कतीरा की न्यूट्रिशनल वैल्यू बताऊंगा। 100 ग्राम में तकरीबन 70 कैलोरीज होते हैं और इसमें तकरीबन 30 ग्राम फाइबर्स होते हैं। तो आप वहां से अंदाज़ा लगा सकते हैं, अगर 100 ग्राम हमने गोंद कतीरा पी लिया तो हमें दिन का जो रिक्वायरमेंट फाइबर्स की है वो और नहीं चाहिए। तो एक्सेस लेने से ब्लोटिंग वगैरह हो सकती है। तो वो चीज़ें देखनी है कि मॉडरेट में, यानी कि इसको कुछ लिमिट्स में लेना की कोशिश करनी होती है। एक पॉपुलर ड्रिंक है ये, रमज़ान के महीने में खासकर ये बहुत घर घर में तकरीबन ये लिया जाता है, जहाँ जहाँ पे इसकी नॉलेज होगी, जहाँ जहाँ अवेयरनेस होगी, क्योंकि इसमें जो छोटे छोटे क्रिस्टल्स होते हैं इसको पानी में सोक किया जाता है एक दो घंटे पहले, पीने से पहले, यानी कि इसको हम पानी में डाल के पी सकते हैं, लस्सी में डाल के पी सकते हैं, लेमन वाटर में डाल के पी सकते हैं, और एक एक जेल लाइक सबस्टेंस बन जाता है, यानी कि आप देखेंगे इसका वाइट कलर हो जाता है बाद में। और ट्रांसपेरेंट जेली जो होती है ये नमकीन लस्सी या मीठी लस्सी में आप पी सकते हैं, बिल्कुल प्लेन पानी में भी या प्रेफरेबली दूध में, स्किम्ड मिल्क अगर होगा उसमें अगर आप पियेंगे बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो गोंद कतीरा है, इसके साथ आप चिया सीड्स अगर आप डालेंगे, जिनमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं, वो हार्ट फ्रेंडली होते हैं, या बबरी बिल आप डाल सकते हैं, तो आपकी अपनी चॉइसेस होती है। गोंद कतीरा के बारे में मैं एक्सटेंसिव स्टडी जब कर रहा था तो मैंने देखा इसमें तो फाइबर्स बहुत होते हैं, कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, कतीरा का एक नेचुरल लेक्सेटिव प्रॉपर्टीज है, यानी कि ये constipation के लिए कब्ज़ कुशा का काम करती है और urinary tract infections को भी कुछ हेल्प करती है। आल्दो इसको एक ट्रीटमेंट पार्ट नहीं समझना है, लेकिन एक हेल्पफुल चीज़ें, टिप्स ये साबित होते हैं। एवं लैक्टेटिंग मदर में बोलते हैं इससे मिल्क प्रोडक्शन ज़्यादा होती है और ये इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट कहीं ऐसी स्टडीज मैंने की, वहाँ पे ये बताया गया कि एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज इसमें है, आपके स्किन को या रिंकल्स को कम करता है। आपका वेट लॉस के लिए अगर यूज़ करेंगे तो उसमें आपको प्रेफरेबली आपको प्लेन पानी में लेना चाहिए ताकि आपको अर्ली सटाइटी हो जाएगी, ताकि आप कम खाएंगे। अगर आप वेट रिडक्शन करना चाहते हैं तो उस सूरत में आप प्लेन पानी में आप इसको इस्तेमाल करेंगे। बिल्कुल कतीरा के अमेजिंग बेनिफिट्स हैं। गोंद कतीरा का अगर सही तरीके से इस्तेमाल किया जाएगा तो ये डिहाइड्रेशन से प्रिवेंट करता है। Gond katira irritable bowel syndrome जो है, खासकर डायरियल टाइप जो है या कॉन्स्टिपेटिंग टाइप है, उनमें बहुत बेनिफिशियल साबित होता है। खासकर मैं दोबारा बताऊंगा जो आ, ये constipation टाइप जो है उसमें रिलीव करेगा और अगर डायरियल टाइप है तो आपको कम अमाउंट में लेना पड़ेगा। इसके अलावा गोंद कतीरा को बहुत जगह यूज़ किया जाता है, लेकिन मैं पर्टिकुलरली इसका as a soft drink के बदले अगर आप इसको प्रेफर करोगे तो बेनिफिशियल साबित होगा। गोंद कतीरा के एंटी माइक्रोबियल फ़ायदे हैं, एंटी कैंसर तक भी बोला जाता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट्स इसके होते हैं। जो लोग वेट मेंटेन करना चाहते हों, कहीं ना कहीं लोग क्या करते हैं कि शहद भी डाल देते हैं या शुगर डाल देते हैं गोंद कतीरा के साथ, तो वो आपका अदरवाइज वेट को इंक्रीज करेगा। हाँ, डायबिटिक्स में प्लेन पानी में इसको यूज़ किया जाना चाहिए। सिर्फ इसका अमाउंट जो है एक लिमिटेड अमाउंट यूज़ किया जाना चाहिए। जस्ट वन टी एस एफ जो है ये गाढ़ा जैसा बन जाता है, उसी को आप अपने पानी में डाल के साथ में बबरी बल, साथ में आप चिया सीड डालेंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट्स निकलेंगे।